स्वागत है आपका जोती स्वास्तू और उपाई के चैनल पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं फ्रेशिक राशी स्कॉर्पियून के लिए ये सप्ता कैसा रहेगा अप्रेल महिने की शुरुवात का एक अप्रेल से लेके साथ अप्रेल तक के दिन कैसे रहेंगे पूरा राशी पर मेरा नक्षत्रों के आधार पर होगा जिन जिन नक्षत्रों में चंद्रमा विच्छन करेगा उसी आधार पर मैं उपाई भी बताऊंगे तो शुरू करते हैं प्रेशिक राशी पर इस सब्ता आपको हैं आपके काम बन रहे हैं और आपके दिना अच्छे आ रहे हैं तो यह जो सब्सफता है एक तारीक और दो तारीक के बाद करें इस दिन चंद्रमा चलेंगे आपके सेकींड गर के अंदर, second गर होता है हमारे वानी का, धन का और कुटों का, तो ये दिन आपके लिए बढ़िया है, आपको कहीं ने कहीं से धन प्राप्ती होईगी, और धन आने से आपके कारे नहीं रुकेंगे, साथ ये साथ आपको अच्छे फलों की भी प्राप्ती होईगी, पर सीनियर्स के साथ आपके संबंद अच्छे बनेंगे, आपका समाज में मान संमान और ख्याती बढ़ने वाली है, शुकर आपको सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए आपको अपने जीवन साथी से भी सपोर्ट इस समय आपको मिलेगा, पूरे सप्ता आपको जीवन साथी से कुतते को, जो भी कुता मिले उसको आप खाना दें, और किसी भी कुते को आप परिशान ने करें, ने उसको पत्थर से मारें, इस दिन केतू की नक्षटर में चल रहे हैं, इसलिए आप इस दिन इमली का सेवन बिलकुल भी ने करें, और जितना हो सके हनुमान राज्णा मे अपना समय व्यतीत करें और दो तारीकों भी चंद्रमा आपके इसी नक्षतर में चलेंगे तो वह परिणाम प्रापत होएगी जो भी बताएं उपाए आपको दो तारीकों कौशा करना है कि उत्रा शाड़ा नक्षतर में चल रहे हैं चंद्रमा उत्रा शाड़ा का मतलब बा और आज आप सूरिय अराज़ना वश्रा खरें क्योंकि यह नक्षट्र है सूरिय का सूरिय के आदित' एम लिए सो तो आपका सामजिक सर्किल बढ़ेगा, समाज में आपका मान सम्मान और रूत्वा बढ़ेगा, शिक्षा में भी सुधार होएगा, प्रोपर्टी से संबंदित कारे आपके बन सकते हैं, यात्रा की भी योग बनेंगे, सोटी मुटी यात्रा हैं आपके हो सकती है, कुल मिलाके यह आपके आत्मिविश्वास में व्रती करेगा, किसी भी परकार का आप कारे कुछ रथा तो बहुत बड़ी चड़ी रहेगे, पेंडिंग कारेों को करने के लिए यह दौने दिन बहुती बड़ी हैं, तिन तारीक और चार तारीक, तीन तारीकों चन्दरमा चलेंगे शर्मण नक्षत्र के अंदर, तो आप जितना हो सके कम बोलें, तीन तारीकों आपको इसी चीज़ का द्यान रखना है, पूरे दिन के आप कम बोलें, अधिक सुनें, क्योंकि आपके ज्यादा बोलने के कारण आपके सुखों में कमी हो सकत लगनेश भी आपके जो लगनेश या मंगल वोशनी के साथ भी चल रहे हैं तो आने वाले दिनों में आपको आज बोलने से परिशानी नहीं हो तो नाकारात्मक विचार भी नहलाएं और ज्यादा भी नहीं बोलें इससे आपको सपोर्ट मिलेगा भारवाली लोगों का भी औ बात को चल रहा था तो वहां पर आपकी विजय निश्यत है परन्तु फिर भी आप शांत रहें दीर गंबीर रहें कोई बड़ा धन प्राप्ति भी आपको इस दिन हो सकती है प्रॉपर्टी का सेल प्रिचेस करते हैं तो उसमें आपको लाब अवस्य ही होगा शिक्षा में मोबाइल पर सुनने से क्या होगा कि आपको अच्छे वचन सुनने को मिलेंगे आपको डाठ पटकार और आपकी गुराई सुनने को नहीं मिलेंगे और आपको ऐसे वाकिया सुनने को मिलेंगे जिससे आपका मन परसन रहेंगा परसन साब जनक वाकिया आपको सुनने को मिल इस दिन भी आपको अपने बहुत ही सोच समझ के करने हैं और इस दिन का यह उपाई रहेगा कि आपको गनीष्टा नक्षत्र में चल रहे हैं संद्रमा गनीष्टा नक्षत्र मंगल का तो हनुवान चालेसा का पार्ट करें इससे आपकी बुद्धी सही रहेगी और हनुवान संद्रमा तो आपको प्रॉपर्टी से संबंदीत में पूर्ण कार्य आपके इस दिन बन सकते हैं तो अब हम बात करते हैं 5 और 6 तारीक के 5 और 6 तारीक को चल रहे हैं यह कंद्रमा कुमब राशी में जो कि आपके पढ़ती है फोर्थावस में, फोर्थावस होता है हमारे माता का, मंगल और शनी की यूति भी आपके फोर्थावस में चल रही है, तो घर में थोड़ी सी सुकों की कमी आप मैसूस कर सकते हैं, इन दो दिनों के अंदर, कौन्ची तारीक पांच और छा तारीक, साथ तारीक बहुत है, यात्रा अगर आप करने जा रहे हैं, तो यात्रा में आपको परिशानी का सामना करना पड़ सकता है, विरोधी आपके बढ़ सकते हैं, कोई बीमारी मारी आपके पहले से चल रही है, तो उसकी इलाज आप प्रपर लें, चक्कराने की प्रब्लम रह सकती है, इसलिए आ आप मानशिक शान्ती के लिए, चंद्रमा को मजबूत करने के लिए, क्योंकि चंद्रमा भी चल रहे हैं आपके माता के घर में, तो बुद्ध को मजबूत कीजिए, आप बुद्ध आपके बिमारी का कारण है, अस्टम करका मालिक है, हरी सब्जियां खाईए, गणिश के आपको पांशिक शारादना कीजिए, शाथ ये साथ, पांशिक तारीक जो उबाए है, वो ये है कि चंद्रमा चल रहे हैं सत्विक्षा नक्षत्र में, राहू के नक्षत्र में, तो आप गणिश रादना कीजिए, आपको बहुत ही फायदा मिलेगा, शे तारीको भी आप गणे शारादना वर्षे कीजिए, पांशिक तारीको भी आपके फायदा ही होगा आपको, पांच और शे तारीको ये है कि संपत्ती से संबंदित कोई सुचना आपको प्राफ्त हो सकते हैं, अगर आप टांस्वर के लिए प्रियास रहते हैं, तो आपका टांस्वर मन्चा ये अच्छा परिणा में पांच और शे तारीको फोर्ता उसमें चल रहे हैं, परन्तु प्रोपर्टी का घर है ये, तो प्रोपर्टी से संबंदित कारे हो सकते हैं, सुप समचार भी मिल सकते हैं, परन्तु माता के सुप में और घर में सुप में आपको कमी मैसूस होईगी पिता से आपको लाग प्राप्त होएगा, कहीं नई जॉब लगी है, आपको तो नई जॉब में जुब परिशानी आ रही थी, जल्दी से सॉट आउट हो जाएगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी, कारेश से इत्र में आप क्यों नेती होएगी, अगर आप क्या अभी तक जॉब नहीं लगी थी, तो जॉब लगने से संबंदित प्रियास, आपके सफल होएगे, कुल मिलाके देखें, तो बाहरी दुनिया के इसाप से ये दिन बहुती बढ़ी है, प्रंको माता के इसाप से थोड़ी सी प्रॉब्लम है, और थोड़ी सी प्रॉब्लम य जिवन साती इस कुचरकाल, इस दिन रहने वाला है, पैसा भी बहुत आएगा, जिवन साती के माधिम से लाब भी होएगा, और आपकी खुद की बुद्धी भी बहुत अच्छी रहेगे, और जो भी आप निडने लेंगे, बच्चों के संबंदित काम भी आपके होएगे, बच्चों पढ़ाई कर प्राफट रहें यहां पर सुक्री देवा रहे हैं बहुत सारे आपके काम बढ़ेंगे बड़े बड़े जो आपने सोचे थे जो आपको नकारत मगत था नकारत मक्ता सपता के अंत में जाते जाते पूरी तरह से पोजिटिव हो जाएगी और शुक्र आपके जीवन में काफी प्रसन था बहार लेके आएंगे मन प्रसन रहेगा कि तबाव में शुक्र आके आपको प्रफुलित कर देगा साथ ही साथ गुरू भी आपके लगने में चल रही थी तो उनका सपूर्ट मिलेगा संबंदों में सुधार होएगा विभा का भी योग बना हुए अगर आप लव में रिश्क करना चाते थे तो बहुत अच्छा योग बना हुए है लव में रिश्क और आप प्रस्तान करेंगे जीवन साथी की तलाश आपकी पूरी संतान के लिए इच्छुकते संतान गर्व में आ नहीं रही थी तो संतान कंसी होने के चांसे भी पूरे-पूरे बने हुए हैं लॉट्री जुवा सट्टी सट्टा इन में आपने पैसा लगाया हुआ है तो यहां से भी आपको बेनिफिट मिलेगा क्योंकि यहीं लॉट्र सट्टे का भी है यहां पर सुकृ देवा के बहुत तरह के सुक आपको देने के लिए लगायत हैं तो अवश्य करें सुकृ को प्रसन इस दिन नक्षत्र चल रहा है पूर्वा भाद पत्र गुरू का नक्षत्र चल रहा है इसलिए विश्मों चालेसा का जाप करना केले की करना और साथ इसाथ अपने गुरू का सम्मान करना यह उपाया वश्य करें इससे आपको फायदा होगा और अगर आप गुरुवार का वरत करते हैं तो इस दिन आपके लिए का सिवन ने करें पूर्वा भाद पत्र नक्षत्र में जब भी चंद्रमा आते हैं बहुती प्र को अपने उपर हावी ने होने दें कोई भी इन्वेस्टमेंट करेंगे आपको आखिर कर ला भी दे के जाएगा बस आपको अपने शरीर का थोड़ा सा द्यान रखना गुपनों का दर्द चक्कराना और चोट का इन चुजों का द्यान रखें बाकि सब मंगल में चैनल पर अनने लोगों को फायदा होता है